अध्याय छे देख रहे हैं उप्निवेश्वाद और शहर उप्निवेश्वाद और शहर के बारे में बात करेंगे आज पहले जो समय था ये मश्ली पट्टम का एक दृष्ष है सत्रवही यानि कि 17 सेंचुरी शताबदी में जो मश्ली पट्टम है बहुत महत्पूर्ण बंदरगाह के रूप में विक्सित हुआ था लेकिन 18 सदी का आखिर तक जब व्याफार बंबई, मदरास और कलकत्ता के नए बिटिश बंदरगाहों पर केंद्रित होने लगा तो उसका महत्पूर थोड़ा घड़ गया अपनी मैशिक शासन में शेहरों का क्या हुआ हमें देखा बिटिश सब्टा में गाउं का क्या हाल हुआ अब शेहरों में क्या हो रहा था मदुरे जैसे जो मंदिर है, मंदिरों वाले शेहर है उसका इतिहास धाका जैसे जो उत्पादन शेहर है जहां पर उत्पादन होता था या बंदरगा शेहर जैसे सूरत है वहाँ के जो अलग-अलग जो एरियास है तो यह तीनों अलग-अलग चीज़े हो रही थी यहां पर तो सबका विकास अलग हुआ पश्चिमी विश्व के जो जादातर भाग है उनमें आधुनिक शहर ओधोगी करण के साथ सामने आ है याने कि इंडस्ट्रियलाइजेशन वहाँ शुरू हुआ जैसे बिटेंड में लीड्स और मैंचेस्टर इस तरह के कि ओधोगिक शहर उननीसफी और बीसफी शताबदी में तेजी से फैले क्योंकि बहुत सारे लोग नौकरी करने मकान लेने और बहुत सारी जो सुमिधाय थी उसकी उमीद पाले यहां इस शहरों की तरफ आ रहे थी उननीसफी सदी में भारती शहर पश्चिव यूरोप के शहरों की तरह तेजी से नहीं फैले इसके बारे में हम चर्चा करेंगे प्रेसिडेंसी एक शब्द आएगा उसको समझेगा कि जब शासन की सुविधा के लिहास से आपनी वेशिक जो कॉलोनियन की बात हम कर रहे थे भारत को तीन प्रेसिडेंसी बंबई, मदरास, बंगाल मुंबई, जो चन्नाई है अभी और बंगाल उसमें बाट दिया गया था यह तीनों जो प्रेसिडेंसी हैं सूरत, मदरास और कलकत्ता में स्थित इस्ट इंडिया कंपनी की जो फैक्टरियां है व्यावसाई किया कहीं व्यापारी चौक्यों को ध्यान में रखकर यह बनाई गयी थे प्रेसिडेंसी कहते थे तो अठारवी सदी के आखिर में कलकत्ता, मंबई और जो मदरास है इनका महत प्रेसिडेंसी शेरों के रूप में काफी तेजी से बढ़ रहा था अब यह एक ब्रिटिश सत्ता के केंदर भी बन गए थे बाकी दूसरे जो शेर है वो कमजोर पढ़ते जा रहे थे खास चीजों के उत्पादन वाले जो शेर है इसलिए पिछड़ने लगे क्योंकि वहाँ जो चीज बनती थी उनकी मांग घड़ गई तो जब व्यापार नए इलाकों में केंदर धोने लगा तो जो पुराने व्यापारी केंदर है और बंदरगा वो पहली वाली स्थिति में नहीं रह सके जैसे हमने मशली पट्टम के बारे में देखा भी इसी तरीके से जब अंग्रेजों ने जो स्थानी राजाओं को हरादिया शासन के नए केंदर पैदा हुए तो क्षेत्रिय सत्ता के जो पुराने केंदर है वो भी ढग है ये जब प्रक्रिया मैंने आपको बताई इसी को हम विशहरी करण कहते हैं विशहरी करण कहा गया इसको जैसे मशली पट्टम, सूरत और शीरंग पट्टनम जो उन्नीसवी सदी में काफी ज़ादा इनका विशहरी करण हुआ बीसवी सदी की बात करें तो उसके शिरुआत में किवाले ग्यारा प्रतिशत लोग शेहरों में रहते थे उन्ली 11 परसेंट चितर जादा क्लियर नहीं है लेकिन इसके बारे में अगर आप मैं आपको बताऊं तो अठारवी सदी में ये बंबई का बंदरगा है तो जब इस्ट इंडिया कंपनी पश्चिमी भारत में मुंबई के जो मुख्य बंदरगा है उसके रूप में इस्तमाल इसको करने लगी तब मुंबई याने बंबई शेहर फैने लगए अब जो एतिहासिक शाही नगर दिल्ली ये उन्नीस्वी सदी में एक धूल बराब बस छोटा सा कजबा ही बनका रह गया था सोचे दिल्ली का क्या उस समय था परतु उन्नीस सौ बारा में बिटिश राज की राजधानी बनने के बाद इस में इस शेहर दिल्ली में दुबारा जाना था अब हम समझते है कि आपनिवेशिक शासन के दौराण यहां चल क्या रहा था शेहरी करन ऐसी प्रक्रिया है जिसमें बहुत सारे लोग वो शेहरों और कजबों में जाकर रहने लिखते हैं नए दिल्ली से पहले और कितनी दिल्लियां रहा है आज दिल्ली हमारी राजधानी यह आप सोचें कि यह शेहर एक हजार साल से भी जादा समय तक राजधानी रह चुका है थोड़े थोड़े गैप भी आए इसके बीच में तो यमिना नदी के बाएं किनारे पर लगभग साथ वर्ग मील के छोटे से शेत्रफल में कम से कम 14 राजधानिया 14 कैपिटल्स अलग-अलग समय पर बसाई गई तो आधुनिक नगर राज दिल्ली में घूमने पर इन सारी राजधानियों को आप अवशिष आज भी देख सकते हैं तो इन में जो 12 सी जो 17 शरताब्दी की बसाई गई जो राजधानी है वो इंपॉर्टन्ट है कुछ शब्द आएंगे उसको मैं पहले बताओ दरगाह ये सुफी संत संत जो होते हैं उनका मगबरा उनको दरगाह कहते है खान का मतलब ये है कि जो यातरी होते हैं उनका विश्राम घर या ग्रहए कहा सकते है जहाँ पर लोग आध्यात्मिक मामलों पर चर्चा करते हैं संतों का आशिरवाद लेते हैं या नेरत ये संगित कारिकरम डेखते हैं अनंड लेते हैं ईद गाह का मतलब ये होता है मुसल्मानों का एक ऐसा खूला प्रातना जैसे उसके उपर च्छत नहीं होगी दिवार जैसी चीज नहीं होगी कोई खुला होगा मैदान एक तरीके समयले जहां सारवजनिक प्रात्ना और तिवहर होते है खास तोर पे ईद की नमाज होती है ईद गाह कहते हैं कुल्दे सेक एक शब्द आएगा यह जो यहां आएगा ऐसा रास्ता जहां जो जाके एक जगा बंद हो जाता है यानिकि जोसे डेड एंड कह सकते हैं या उसके आगे और रास्ता नहीं है तो यह एक पिक्चर वैसे जैसे क्लियर नहीं है यानिकि मैं इसको संधाने कोशिश करता हूँ कि 19. सदी के मद्द में शाह जहानाबाद यह उसकी एक पस्वीर है तो अब आप यहां पर अगर देखे तो आपको किला दिखाई देगा शेर को घेरने वाली जो दिवार है वो है बीचो भी जो चान्दी चौक है जो आज बहुत फेमस है उसका बहुत मुख्य रास्ता दिखाई देता है इसमें और यह जो आपको नदी दिख रही है नदी लाल केरे से सट कर बह रही है अब कुछ इसका रास्ता बदल किया है जहां नाव किनाने के तरफ बढ़ रही है उसे हम दरिया गंज कहते हैं पर आपको सारे अलाके मिल जाएंगी दरिया का मतलब होता है नदी और गंज का मतलब होता है बाजा है अब यह जो सारी राजधानिया थी उसमें सबसे शानदा राजधानी शाह जहाने बनाई उन्होंने बसाई शाह जहानाबाद इसकी स्थापना होई 1639 इसकी शुरुआ थी इसके अंदर एक किला महल और बगल में सटा शहर था लाल पत्थर से बने लाल किले ने महल परिसर बनाय गया था और इसके पश्चिम की ओर 14 दर्वाजों वाला पुरारा शहर था चांद्नी चौक और जो फैस बाजार है उसकी जो मुख्य सडके इतनी चौड़ी थी कि वहाँ से शाही यात्राय आसानी से निकल सके और चांद्नी चौक के बीचों बीच नहर थी घने महले और दरजनों बाजारों से घिरी जो जामा मस्जित है भारत की सबसे विशाल भव्य मस्जितों में से एक थी इससे उची कोई मस्जित नहीं थी उस समय तो शाह जहां के समय दिल्ली सूफी संस्क्रिती का भी एक बड़ा एहम केंद्न था यहां कई दरगा खान का और इदगा थी बड़े बड़े चुराहों तेड़ी मेड़ी गलियां खामोश कुल्दे से किया रहे कि जहां रास्ता जाके बंद हो जाता है और जल्ध हराओ पर दिल्ली वालों को बड़ा नास था उस समय इसलिए मीर तकी मीर यह कहते है कि दिल्ली की सड़के महस सड़के नहीं यह तो किसी चित्रकार की अलबम के पन्ने है यह दिल्ली से जो जम्म मस्जिद है उसका पूरवी दर्वाजा है यह टॉमस डेनियल साब ने बनाया है तो मिनारों और पुरे गुमदों वाली यह भारत की पहली मस्जिद थी मिनार भी है इसमें यह देखिए और यहां गुमबग भी है अगर आप इसके अंदर जाएं तो तो दिल्ली में यह निजाम अदिन ओल्याग की दरगा है कभी आप निजाम अदिन विल्वे स्टेशन के आस पास हो जरूर इसको देखिए अगर रोहानी आपको सुकून मिलेगा अब आदर शेर नहीं था लिए शाह जाहन अबाद इसमें आश और आम की जो आश और आम है उसमें के लिए भी कुछ सर्फ कुछ लोगों के हिस्से मतलब आश और आम कुसी लोगों के इसमें आते थे हिस्से में फासला बहुत गहरा था रही अमेर गरीबों के बीच में हुएलेओं के बीच गरीब के असंख कच्चे मगान थे शायरी और रित्य संगीत की रंग बिरंगी दुनिया आमतौर पर सिर्फ मरदों को मनुरणजर का स्थानन लेती है तो त्योहार और जलसे जलूसों में ठक्राव भी होते थे लोग ठक्राव करते थे अब आते हैं नहीं दिल्ली नहीं दिल्ली का निर्माद आपने सुना वोगा New Delhi Realization Old Delhi इस तरीके से बात होती है तो 1803 में अंग्रेजों ने मराठों को हराकर दिल्ली पर अपना नियंतरण कर लिया क्योंकि ब्रिटिश भारत की राजधानी कलकता थी ब्रिटिशों के लिए राजधानी कलकता थी इसलिए मुगर्बाजशा को लाल किले के महल में रहने की छूट मिली हुई थी लेकर आज हमारे सामने जो आधुनिक शहर दिखाई देता है ये 1911 में तब बरना शुरु हुआ था जब ब्रिटिश ने दिल्ली को भारत की राजधानी बनाया एक अतीथ तूटा धुन्स हुआ तो 1857 से पहले दिल्ली के हालाद जो दूसरे आपनियोशिक शहर है जो भारती और अंग्रेजों की बस्तिया थी वो अलग अलग होती है भारती लोग जो काले इलाके हैं उसमें और अंग्रेज ये सुसजित गोरे इलाकों में रहते थे दिल्ली में ऐसा नहीं था खास तर पर जो 19 सदी के जो पूर्वार्द है उसमें दिल्ली के जो अंग्रेज है वो भी पुराना शहर के भीतर अमीर हिंदुस्तानियों के साथ में रहते थे यानि हिंदुस्तानी ये विडियो साथ में रहते थे वे भी उर्दु फार्शी संस्कृती और शाहरी का मज़ा लेते थे और अस्थानी तेवहारों में हिस्सेदारी भी करते थे तो कुछ शब्द इसमें आएंगे उगल फरोशां यानि फूलों का तेवहार और पुर्णर जागरन इसका जो शाब्दी अर्थ है लिटरल मीनिंग ये है कि कला और ग्यान का पुर्णर जागरन ये शब्द ऐसे दोर के लिए इस्तेमाल हुआ जब बहुत बड़े पेमाने पर रचनात्ता गतिविदिया होती है पुर्णर जागरन अब 1824 में दिल्ली कॉलेज की स्थापना हुई जिसकी शुरुआत 18 सदे में मदर्सी की रूप में हुई अब इस संस्था में विज्ञान है मानव शास है उसकी शित में एक नए युग का सूत्रपात किया यानि की एक बीजबो दी यहां मुक्य रूप से उर्दू भाषा में काम होता था बहुत सारे लोग 1830 से लेकर 1857 के अफ़ी को दिल्ली का पुरर जागरन काल मानते हैं यह एक चित्र है बिटिश टुकणिया दिल्ली की सड़कों पर विद्रोहियों का कतले आम करके यह बदला ले रही है तो 1857 के बाद यह बदल गया विद्रोह हुआ तो विद्रोहियों ने बादूर शाह जफर को विद्रोह का नेत्रिस समालने के लिए मजबूर कर दिया चार महने तक दिल्ली विद्रोहियों के नियंत्रन में रही जब अंग्रेजों ने दुबारा नियंत्रन यहां पर हासिल किया तो बदले और रूटपाट की मुहीम पर निकल पड़े गालिब बहुत प्रसीद शायर है उदास मन से इन घट्टाओं को देख रहे थे तो 1857 में दिल्ली की तबाही को उन्होंने कुछ ऐसे बयां कि जब गुसाई शेर यानि कि अंग्रेजों की बात कर रहे थे शहर में दाखिल हुए तो उन्होंने बे सहरों को मारा घर जला डाले ना जाने कितने औरत मर्द आम और खास तीन दिल्ली से भाग खड़े हुए और उन्होंने छोटे छोटे समूदायों और शेर के बार मगबरों में पना ली अब बगावत दोबारा ना हो तो अंग्रेजोंने बादुर शाज जफर को भेज़ दिया रंगों उनका दरवार बंद कर दिया गया महल कई गिरा दिया गया बागों को बंद कर दिया गया और वहां पर अप सैनिक बैरक बना दिया गया अब सारा इलाका अलमोस साफ कर दिया गया ये एक चित्र है जामा मस्जिद से देखने पर आपको दिखाई देता है मस्जिद के चारों तरफ जो बनी इमारत है 1857 की बगावत के बाद उन्हें साफ कर दिया गया था जो मैं यहां बता रहा हूँ तो वहां के बाग बैदार मस्जिदे मंदिरों को नहीं दोड़ा था उनने सब खतम कर दिया गया अब अंग्रेज सुरक्षित रहना चाहते था यह सुरक्षित करना चाहते खास तोर से जो मस्जिद है उसको या तो नश्ट किया गया या किसी और काम ले उसको इसको इस्तमाल किया गया मिसाल के तो जाना जाए तो जीनत अलमस्जिद को एक बेकरी में तब्दिल कर दिया गया जामा मस्जिद में पांस साल तक कोई नमाज की इजाज़त ही नहीं दी गई शहर का जो एक तिहाई हिस्सा है उसे ढ़ा दिया खतम कर दिया गई नहरों को पाट कर बिल्कुत सम्तल बना दिया गई अब रेले की स्थापना करके और या करने और शहर के जो चार दिवारी है उसके बार फैलाने के लिए 1870 के दर्शक में जो शाह जाहना बाद है उसकी पश्चिमी दिवारों को तोड़ दिया गई अब अंग्रेज उत्तर की तरफ विक्सित हुए जो विशाल सिविल लाइन्स है उस इलाके में रहने लगए सिविल लाइन्स अंग्रेजों का अलाका अब वे पुराने शहर में भारतियों की साथ नहीं रहते दिल्ली कॉलेज को अब एक स्कूल बना दिया गया और फिर 1777 में तो बंदी कर दिया गया ये चितर देखिए आसपास की जो इमारत है उसको घरा देने के बाद जो जामा मजजित का जो दिर्श है आप इसको कह सकते हैं कि बिफोर आफटर का केस है कि उसके बाद कैसा दिखाए सिम्तल मैदान हो गया था अब बनाई गई एक नए राज़ानी की योजना नए कैपिटल की योजना तो अंग्रेजों को दिल्ली के सांकितिक जो महत्व है सिम्बलिक जो इसका इंपॉर्टेंस है उसको उसका पता था तो 1857 की बगावत के बाद उन्होंने सारे शांदार आउजन यहीं किया 1877 में वाइस रॉल लिटन उन्होंने रानी विक्टोरिया को भारत की मलीका घुर्शित करने के लिए एक दरबार का आउजन किया वैसे तो ब्रिटिश भारत की राजधानी अभी भी कलकता ही थी लेकिन इस विशाल जो दरबार है उसका आउजन दिल्ली में किया गया क्योंकि विद्रो के दरान अंग्रेजों ने ये जान लिया था कि लोगों की नजर मुगल बादशा का मैं तो अभी भी उनका बना हुआ है और वो अभी भी उन्हें मुख्या मानते हैं तो इसलिए बिटिश सत्ता का मुगल बादशा हों और 5857 की जो बागियों है उनके मुख्य के इंदर में पूरी तड़क-भड़क के साथ प्रदर्शन करना लाजमी था उन्होंने किया ये चित्र है जॉर्ज पंचम हम भी बात करेंगे जॉर्ज पंचम का जो राज विशेख है कोरोनेशन जिसे कहते हैं उसका दरबार 12 दिसंबर 1911 इस दरबार में एक लाग से ज़्यादा भारती है राजा महराजा अंग्रेज अफसर और सिपाही जमा हुए तो उसमेदे कि एक लाग लो तो 1911 में जब इन्हें जॉर्ज पंचम साब को इंगलेंड का राजा बनाया गया कि अब कलकता से दिल्ली जाजधनी बनेगे ये राइसीना पहाडी के उपर यहां जरूर गए होंगे कई बहुत सुन्दर इलाका है ये जो है वायसरीगल पैलेस राश्पती भावन ही से हम कहें तो तकाली शहर के जो दक्षिन में राइसीना पहाडी उस पर दस वर्ग मील के इलाके में नई दिल्ली बनानी शुरू हूँ एड़वर्ड लिटेंस लूटियन जोन जिसे हम आज उस जगह को जान से है तो ये एड़वर्ड लेटियन्स लूटियन्स और हर्बट बेकर ये वास्तुकार थे जो नई दिल्ली और उनकी इमारतों का डिजाइन तयार करने के लिए इन्हें जिम्मा सौपा गया तो नई दिल्ली अर्केटेक्ट कह सकते हैं इनको आप नई दिल्ली इस्तित जो सरकारी परिसर में दो मील का चोड़ा रास्ता वाइसराय के महल यानिकी जो आज राश्पती भवन है उस तक जाने वाला किंगस्वे जो आज राश्पत है और उसके दोनों तरफ सचिवाले की इमारत बनाएगी अब इन सरकारी इमारतों की बनावट जो थी भारत के शाही इतियास के अलग-अलग दोर की जल्कियां आप इसमें देख सकते हैं फिर भी इसका जो रूप है मोटे तोर पर जो क्लासिक युनान है पांचवी शिताबदी इसापुर उसका दिखाई देता है जैसे उधारन क वास्तो शिल्प सली गई लेकिन नई मारतों में ब्रिटिश प्रभुत्र की जल्क थी जरूरी थी इसलिए वास्तो कारों ने इस बात का जरूर ख्यार रखा कि वायसराय का महल शाहजा की जामावजिस से उचा हो अभी कैसे किया जा सकता था नए दिली के निर्मान में चोड़ी सीधी सड़कों और विशाल परिसरों की बीच बड़ी बड़ी इमारतों की कल्बना की गई थी तो पुराने दिली में जो अफरा तरफरी थी नहा शहर स्वच और स्वस्त दिखाई पड़ता था अंग्रेजों को भीर बरे जो गंदे इलाके हैं स्वास के लिए हानिकारक बिमारिया उन्हें वहाँ दिखाई देती थी इसलिए नई दिली में बहतर जलापूरती वंदगी के निकास और नालियों की पूरी व्यवस्ता तियार की थी उसे जादा हरा भरा बनाये गया वहाँ पेड़ और बड़े बड़े पार्ग मनाये गया ताकि लगात उसके दोरों तरफ आबादी बड़ी तालात से विस्थापित हुई रिलोकेट हुई नतीजा यह हुआ कि दिली की आबादी बढ़ गए रोस्दगार बदल गए शहर की संस्कृती बिलकुल अलग होगे तो स्वतनता और विभाजन के कुछी दिनों बाद धंगे शुरू ह दिली में हजारों लोग मारे गए घर बार बूट का जरा दिये गए दिली से पाकिस्तान जाने वाले मुसल्मान ये मुसल्मानों के जगा पाकिस्तान से जो आए सिख थे हिंदू शरनार्थियो वो उन्होंने वहाँ जगा ले ली तो शहाजाना बाद में लावारिस मकानो पर खबजे के लिए शहर नार्थियों के जुन्ड घुमने लगे कई बार उन्होंने मुसल्मानों को भग जाने और उनकी संपती बेशने के मजबूर भी किया दिल्ली के जो दो तिहाई मुसल्मान है वो पलायन कर गए जिस से लगबग 44,000 मेकान खाली हो गए बहुत सारे मुसलमान पाकिस्तान जाने की इंतजार में काम चला ओ, शिवरों में भी रहने लगे तो समय दिल्ली शहर नार्थियों का शहर बनी अगर आप देखते हैं किंस्वे कैम, ये कैम, वो कैम दिल्लियों में जो शहर नाम सुनते हैं न, कैम, वो यही थे तो समय दिल्ली शर्णार्थियों का शेहर बनी दिल्ली की आबादी में लगबग पांच लाख की वरिद्दी होगे जब कि 1959 में या की आबादी जो है आठ लाख से कुछ ही जादा था जादा तर लोग पंजाब से आए विशिवेर, स्कूलो, फौजी, बैरको और बाग बगीचों में आके रहने लगे उनमें से कुछ को खाली पड़े मकानों पर कबजा करने का मुका मिल गया बहुत सारे लोग शर्णार्थी बस्तियों में रहने लगे लाच्पत नगर, तिलक नगर ये जो बस्तिया हैं इसी समय बसी थी तो दिल्ली में आने वाले की जरुतों को पुरा करने के लिए दुकान और स्टॉल खुल गए, स्कूल और कॉलेज भी खुल दिये गए ये विभाजन के बाद हजारों लोग दिल्ली में जो शर्णार्थी बने उनका एक चित्रण है तो जब लोग यहां से गए उनकी जगह जो शर्णार्थी आये उनकी निपड़ता और कामधंदे अलग थे पाकिस्ताने जाने वाले जो मुसल्मान कारीगर छोटे व्यापारी और मजदूर थे दिल्ली आये जो लोग थे वो गरामिट भुसवामी थे वकील थे शिक्षक थे लापारी थे छोटे दुकान दाप थे तो विभाजन में उनकी जिंदगी और व्यापारी भी बदल गये फेरी वाले हो गये पट्री वाले बड़ाई और लुहारों के तौर पर उन्होंने रोजगार अपना लिये इनमेंसे बहुत सारे नए व्युसाओं में काफी सफल भी रहे व्युसाओं फले फुले तो पंजाब से आई विशाल टोलियों ने दिल्ली का सामाजिक परिवेश बुछ तरह बदल दी भोज और पहनावे और जो कला है हर क्षेतर में मुखी रुप से उर्दू पर अधारी शहरी जो संस्कृतिया है नए रूचियां और सविद्धन शीलता जो है वो आप नीची देखने जो आप पहले बात कर रहे थे तो पुराने शहर के बीधर ये हुआ कि शाजानाबाद का हुआ क्या अतीत में मुखलों के जमाने की प्रसिद्ध नहरों से जो घरों में ना किवल पीने का जो पानी ताजा आता था बलकि जो दूसरी घरेलू जरूते हैं उनके लिए भी पानी मिलता था ये दिल्ली में निजामोदीन अलिया की जर्गा के पास एक बहुत प्रसिद्ध बावडी है तो 19 सदी में जलापूर्टी और जो निकासी थी उसकी बहतरी व्यवस्था को नजर अंदास किया जाने लिए अब ये नजर अंदास चूंकिया जो कूँए है जिस जिसे हम बावडी कह रहे हैं उसकी वस्ता अस्तविस्त हो गई गरेलू कच्रे की निकासी करने वाले जो धराए है वो भी शती ग्रस्त हो गई ये एक ऐसे समय की बात मैं कर रहा हूँ जब शहर की अबादी लाखातर बर रहे है तो टूटी फूटी जो नहरे है तेजी से बढ़ती अबादी की जरूत को पूरा नहीं कह सकती 19. सदी के आखिर में शाह जहानी नालियों को बंद कर दिया गया खुडी नालियों को नई रस्ता विकस्ति वहां की गई जल्द ही प्रणाली भी बोज से चर्वनाने ले नई प्रणाली भी तो बहुत सारे अमेर लोग जो हैं वो सड़क के किनारे जो बहती नालिया है उफंते खुले नालों से बद्नू से बड़े परिशान थे तो दिल्ली मुनिसिपल कमिटी एक अच्छी निकासी दरस्ता पर पैसा खर्च करने को तयार नहीं थी उसी समय नई दिल्ली के इलाके में निकासी रष्षा पर लाखों रुपे खर्च भी कर दे गए उससमय हवैलियों का पतन हो गया, ये हवैलिया देखिया ये 19- Gobierno के आखिर में दिल्ली का एक चांदनी चौक है आप देखिया आज की सिचॉ 자रन के आज है ये चार दिवारे से घिरे दालान और जरने वाली बहतरी भवे इमारते थी एक हवेली में बहुत सारे बहुत सारे परिवार है थी एक शब्द आएगा हमीर कुलीन वर्ग का बेक्टी जिसके पास अचा पैसा हो तो खुबसुरत फाटक से भीतर जाने पर जो हवेली है उसके अगर आप एक खुले आहते में पहुंच जाते थे चारों तरफ महमानों और कारी बारियों के लिए सारवजनी कमरे बने होते थे जिनका सिर्फ पुरुशी इस्तमाल करते थे बितरी दालान और जो कमरे परिवार की ओड़ों के लिए होते थे जो हवेली है उसके कमरों का कई कमरों के लिए इस्तमाल होता था फर निचर कम होता था यहां तक कि यह देखा जाए कि 19-वी शिताब्दी के मद्दे तक जो कमर अल दीन खान साब है उनकी हवेली में कई मारते थे उनमें गाड़ीवान तंबू लगाने वाले देरवाजी से कहते हैं मशालची हो गए खातेदार क्लर्क घरिली जो नौकर है उनके रहने का भी इंतिजाम था प्रॉपर तो बहुत सारे मोगल अमिर बिटिश शासन के समय इन विशालकाए इमारतों को समालने के हालत में नहीं रहे तो हवेलिया जो बटने लेगी उनके हिस्सों को बीचा जाने लेगा हवेलियों के जो हिस्से सड़क पर खुलते थे वहां दुकाने या गोदाम बने कुछ हवेलिया नहीं वर्ते व्योसाई वर्त के जियंतरन में चले गए ये बहुत सारी उपयोग में नहोंने की कारण बेकार हो तो आपनी वैशिक बंगले इन हवेलियों से बिलकुल अलग थे ये ऐसे नहीं थे ये बंगले एकल परिवारों के बनाए गए गये थे इसलिए एक मंजिल की ढलवा च्छत वाली इमारत होती थी ये बंगले आवम तोर पर एक या दो एकड़ की खुले स्थान पर बने होते थे इनमें रहने खाने और सुने की कमरे अलग थे अगले हिस्से में एक लंबा बरामदा होता था कई जो बंगलों की बात कर रहे हैं उसमें तीन तरफ बरामदा मनाय जाता था रसोही घर अस्तभल नौकरों की कौटर मुख्य मकान से अलग रखे जाते थे अब घर की देखबाल के लिए बहुत सारे नौकर होते थे परिव ये नई दिली का एक अपनी वेशिक बंगला है जिसके बारे में हम अभी काफी चर्चा कर चुके तो नियापाली का योजना नगरपाली का सोरी योजना बनाती है तो 1931 की जंडगना में ये पता चला कि जो पुराने शहर है उसके अलाके में भयानक भीन हो गई यहाँ पर प्रती एकट 90 लोग रहते थे जबकि नई दिली में एक एकड़वे केवाल तीन लोगों का उसक था तो पुराने शहर के जो बिगरते हालात है ये मैं पहरे शहर बताऊ यह आपको पुराने दिली की एक सड़क है आपको फिर भी कम लोग दिख रहे हैं अगर आप वाकरी म जो निवासी है निवासियों में उनके लिए रॉबर्ट क्लार्ग ने 1888 में लाहौर गेट सुधार योजना जो है उसके नाम पर विस्तार योजना त्यार की अब इसके पीछे यह सोच थी कि यहां के निवासियों को पुराने शहर से अलगकर एक नहे तरह का जो चौराहा तरब दुकानों की कल्पना की गए थी और इन पुनर्व निवास यह कहें पुनर्विकास री डिवलप्मेंट उसमें सड़कों के लिए जाल वाली संजरचना तियार की थी सभी सड़कों की चड़ाई आकार स्वरूप एक जैसा होना था और महलों के निर्मान के लिए जम लाने में कोई मदद की भी नहीं यहां तक कि 1912 में भी इन नए स्थानों पर जलाप उड़ती और निकासी की दुस्ता बहुत खराब थी तो दिल्ली सुधार ट्रस्ट इसका गठन 1936 में किया गया इस यूजना के तैज जो संपन लोग है उनके लिए दरिया गंज दक्षि जगा पर नहीं रहते थे बलकि मकान के भीतर एक ही परवार कि विबिन सरदस्य अलग-अलग जगा रहते थे अन्यतर क्या हो रहा था दक्षिन अफरीका में हरवट बेकर जो हमने चितर भी देखे उसमें और इन चितरों में काफी समानता है लेकिन यह अलग-अलग माधविप में है 1819 के दशक की शुरुआत में जो हरवट बेकर साथ के उनका नाम एक यूआ अंग्रेज वास्तुक बार काम की तलाश में यह दक्षिन अफरीका पहुंच गया साथ अफरीका यही बेकर के मलाका केप टाउन के गवर्नर सेसिल रोड्स उन साब से हुई जिन्हों ने बेकर के भीतर बिटिस समराज के प्रती प्यार और प्राचिन रोमन और जो यूनानी वास्तुक शिल्प ह उसके प्रती प्रशंसा का भाव पैदा कर दिया अगर आप इस चित्र को देखें यह दक्षिन अफरीका में जो प्रिटोरिया शायर है उसकी यूनियन बिल्डिंग है जिसकी रूप रेखा बेकर साहब में त्यार किया इसमें प्राचिन प्रतिश्चित वास्तुश्र्प के तत्वों का इस्तमाल किया गया था जिनका बेकर में नई दिल्ली स्थित सचिवाले भवन हमारा उसकी योजना में भी इस्तमाल किया तो यूनियन बिल्डिंग भी नई दिल्ली स्थित सचिवाले भवन जो कि आपका ये है कि तरह एक पहाड़ी पर स्थित थी आप तो ये बात हुई इस टॉपिक की बहुत शुक्रिया बहुत मैमानी आप सबी की